अरे यार, अरे भाई ये salman khan के फैंस, अरे ये जो salman khan के फैंस है ना भाई, ये कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी, कहाँ से आते हैं कैसे आते हैं मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। मतलब मैं सुबह से एक न्यूज़ सुन रहा हूँ, वो न्यूज़ आप सुन लोगे ना तो आपके भी कान फट जाएंगे, सीरियसली बोल रहा हूँ मैं, आपके भी कान फट जाएंगे। मतलब आपने, आपको तो पता है एक नया वायरस चल रहा है, मेरा मतलब एक नई मूवी आई है radhe your most wanted bhai salman khan की। आपने salman khan की एक मूवी तो देखी होगी जिसका नाम था वांटेड, उसके अंदर एक एक्शन सीन होता है ट्रेन के अंदर, सेम टू सेम ओसा ही copy scene radhe your most wanted bhai में भी शूट किया गया था, सीरियसली। और भाई सलमान भाई ने खुद ने, मतलब सलमान भाई को खुद को रियलाइज हो गया कि अगर ये सीन मैंने अगर इस मूवी में नाक दिया ना तो लोग मुझे इतनी गालियां देंगे, इतनी गालियां देंगे ना कि मेरे पास कमिटमेंट करने के लिए कुछ नहीं बचेगा। एक तो ये इंग्लिश किसने बनाई है इसकी, सलमान भाई को खुद ने मतलब ये सीन डिलीट किया है, बट ये जो salman khan के फैंस है ना, ये बोल रहे कि अगर ये सीन इस मूवी में से डिलीट नहीं किया होता ना तो ये मूवी सुपर डुपर हिट हो जाती, ब्लॉकबस्टर हो जाती। अरे यार मतलब एक, एक कॉपी सीन की वजह से एक मूवी सुपर डुपर हिट कैसे हो सकती है, मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा है सुबह से। ये मतलब सोच सोच के मेरे तो यार, यार तीन चार बाल वाइट हो गए मेरे तो। ये मतलब मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कैसे एक सीन से जो कि कॉपी है उससे मूवी सुपर डुपर हिट कैसे हो सकती है। और
कुछ भी, कुछ भी।
और सलमान भाई मैं आपसे एक बात बोलना चाहूंगा, आपने तो पहले बोला कि चलो हमको मूवी का रीमेक करना है, हमने बोला चलो झेल लेंगे। उसके बाद आपने बोला हम रीमेक के अंदर भी रीमेक करेंगे, हमने बोला चलो यार ये भी झेल लेंगे। उसके बाद आपने गाने कॉपी किए, बोला चलो ये भी ठीक है। अरे यार अपनी मूवी को भी नहीं छोड़ा, मतलब अपनी मूवी का भी रीमेक। अरे सलमान भाई मतलब यार मुझे समझ नहीं आ रहा है कैसे कैसे, मेरे पास वर्ड्स ही नहीं है अब तो। अच्छा है आपने ना ये मतलब जो सीन था ना ये आपने ही डिलीट कर दिया, वरना और दस मिनट ये मतलब इस सीन को झेलना आ जाता ना हमको, तो हमारा, हमारा पिछवाड़े से क्या क्या निकल जाता ना मैं आपको बता भी नहीं सकता।
चूतिया लिखा है क्या? हम्म?
सलमान भाई मैं आपको सच बात बताऊं, मैं सबको सच बात बता रहा हूं, निरमा की कसम, आपने ना जिंदगी में कोई अच्छा काम किया है ना तो वही सीन को डिलीट करके किया है। अगर आप गलती से ये सीन को डिलीट नहीं करते और मूवी में ऐड कर देते, और अगर ये मूवी के अंदर ये सीन के आर के भाई देख लेते ना, तो वो आपकी मूवी का review दस ग्यारह बारह मिनट का नहीं करते, वो सीधा फिर एक आधे घंटे या एक घंटे का review करते और उस मूवी में आपको इतनी गालियां देते, इतनी गालियां देते, वो ना ही मैं सुन सकता हूँ, ना ही आपके फैंस सुन सकते हैं, ना ही आप सुन सकते थे, ठीक है। और अगर आप वो review देख लेते ना तो आप ये सीधा केस वेस नहीं करते, सीधा कुछ और ही करते। सीरियसली बोल रहा हूं मैं, आपने जिंदगी में कोई अच्छा काम किया है ना तो ये सीन को डिलीट करके। और के आर के भाई, अरे भाई जिंदगी में थोड़ा डर तो होना चाहिए ना, थोड़ा डर तो होना चाहिए। मतलब यार salman khan को ऐसे ओपन चैलेंज कौन करता है? मेरे को लगता है के आर के भाई ना, ना के जी एफ का चैप्टर वन पचास साठ बार देखा रहा होगा। सीरियसली यार थोड़ा भी डर नहीं है। अरे यार मतलब के आर के भाई जिंदगी में थोड़ा डर तो होना चाहिए यार, मतलब ऐसे ओपन चैलेंज नहीं करते सलमान भाई को, वो भाई है मेरा मतलब है सलमान भाई है वो, ठीक है। थोड़ा सा कंट्रोल में रहो यार सर, मतलब इतना ओपन चैलेंज। और भाई मुझे सबसे अच्छा डायलॉग जो लगा ना आपके वीडियो का, सत्यमेव जयते। सो गाइस आप लोगों को क्या लगता है कौन जीतेगा, देशभक्त या देशद्रोही? सॉरी सॉरी मेरा मतलब है कौन जीतेगा, के आर के या salman khan? salman khan या या फिर के आर के? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड हाँ, लाइक करके जरूर जाना, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata and love you.